नमस्कार, आज एक जरूरी पेड़ की जानकारी दे रहे हैं, यह पेड़ जो दिखा रहे हैं, यह है बकायन और इसे महानीम और विलाईती नीम भी कहते हैं, अन्य भासाओं में इसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है, इसमें आयरुवेदिक औुशिदी गुण होते हैं इसका पेड़ 30-40 फूट उंचा होता है, और यह आसानी से लगने वाले और जल्दी बढ़ने वाले पेड़ हैं, इसे महानीम इसलिए कहा जाता है, क्योंकि इसका स्वात, जड़, तना, पत्ते, फल, काफी कुछ नीम के समान हैं, इसके पत्ते आकार में नीम के पत्तों से थोड़े चोड़े होते हैं, यह देखें इस तरह से, और किनारे से इस तरह नीम की अपेक्षा ज़्यादा कटे हुए नहीं रहते, यहां हम इने इस तरह से दिखा रहे हैं, पास से भी दिखा रहे हैं इनको, और यही इनकी पैचान है, स्वाद में कड़वे होते हैं, इस उसके फल गोल आकार में थोड़े बड़े और कड़वे होते हैं, इनको सुखा कर माला बना कर पहनने से कुछ बीमारियों से बचा जा सकता ऐसा कहते हैं, इस तरह अन्य पेडों संबंदी जानकारी चाहते हैं तो सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर करें, पकायन की जड चाल, पत्ते, फूल, फल और लकड़ी ये सभी उप्योग में लाए जाते हैं, नीम की अपेक्छा इसकी लकड़ी हलकी होती है, और फरनीचर अन्य समान बनाने के काम आती है, ये बुखार तचा रोग, सूजन, जैसे रोगों में लावदायक है, इस पेड़ में दिसंबर से फरवरी मार्च तक पज़ड के कारण पत्ते जड़े रहते हैं, बकायन के पेड़ के कुछ भाग थोड़े विशैले होते हैं, इसलिए इसका उप्योग सावधानी पूर्वक करना चाहिए, सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें, धन्यवाद, नमस्कार